मैं ममता अमरुतलार मिस्त्री बोल रही हूँ गुजरात के राजकूर्ट सिटी राश्रिशाला से इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जानकारे देना चाहती हूँ महामारी कोरोना या किसी भी प्रकार की वायरल डिसीस से संक्रमित बीमारी से कैसे उबरे या बहार निकले पिछले मैंने में मुझे कोरोना हुआ था और तीन दीन बाद मेरी सिस्ट सिमा को भे हुआ था हमने हार नमान के कैसे कोरोना जैसी संक्रमेत बिमारी को हराया इसके सम्मन में बता रही हुँ आहार, घरेलू, उप्चा, यो, प्राणायाम, आयुर्वेद के द्वारा मैं और मैरी सिस्च सीमा हम दोनों ठीक हुए कोरोना से दुसरे कॉम्प्लिकेशन्स भी हुए थे और एलोपेथी दवा के ठीक हो गये थे, तीन दीन में फरक पड़ गया था और नौ दीन में हम लोग एक्टब ठीक हो गये थे स्वामी जी महाराज के शिश्य जैशंकर जी ने हमें इन दिनों में गाइड किया और खुब अच्छे से हर एक बात को समझाया बुखार के लिए जैशंकर जी ने बताया दो टमाटर और एक खीरा खाना है दिन में दो से तीम बार इससे बुखार उतरता है मुझे डायाबिटी से इसलिए मैं उसमें करेला भी लेती हूँ खासी के लिए पतंचली का दिव्यपे पांच चमच एक लीटर पानी में डालकर पंदरा मनिट तक उबालना है और उसी पानी को पीना है काडे में तुलसी, कीलोय, हल्दी, दालचेनी, कालीम मिच, लोंग, अतरक डालके पीना है आए के घी का दिया जलाकर उसमें कपूर, गूगल, दिव्यधारा डालने से ऑक्सीजन मिलता है और भी नुसके है ऑक्सीजन जिससे मिलती है जैसे की घर्दन पीछे गुमाने से, दीवार पे दोनों हाथों को प्रेस करने से, पूरा दिन चाह से पांच लीटर पानी पीना है और पेट के बल लेटकर छाती के नीचे तक्या रखना है, नाभी के पास और पेरों में तक्या लगाना है 24 घंटे लंबी सास लेना और छोडना है, सास को लेते वक्त मूँ बंध रखना है, नाग से ही सास लेना और छोडना है, एक पोटली में कपुर लोंग और अजवाइन डाल कर सुंगना है ऐसे इस प्रकार से हमारी ओक्सीजन बढ़ गई शेशंकर जी ने बताया, खाना कम खाओ या बिल्कूल ही ना खाओ, मूंकी दाल की खिचड़ी उसमें गी और नमक मत डालो, उसमें दालचिनी हल्दी और काली मेज डालो, मीथी, अंगुर, खजूर, अनार खाना है, मुनक का चूसना है मुद्रा में अपान वायु मुद्रा एक से तीन घंटे दिन में करने से सास की तकलिफ दूर होती है, वो मिट होती है तो अपान मुद्रा करनी है, स्वासारी दो गोली, कोरोनिल और अनुतिल नाक में लगाना है हर रोज, बिना होस्पिटल के आयुरवेद, योग, आहार, दिव्यपे से हम दोनों बहनों का कुरोना ठीक हुआ, प्राडायाम में चैशंकरजी ने पताया पस्त्रिका, कपालभाती, अनुलों विलों उच्छाई करें, उच्छाई से कौफ निकलेगा, आसनों में ताडासन, तिरियक ताडासन, भुझांगासन, त्रिकोणासन और म कटासन करने से उक्सिजन मिलता है, मैं पुझे स्वामी जी महाराज का बहुत धन्यवाद करती हूँ, जैशंकरजी का भी जिन्होंने मुझे गाइडन्स देके हिल्प की, राजकोट के योग गुरु किशुर भाय पढ़ियार का भी मैं धन्यवाद करती हूँ, इस महामार इसे पहार निकलने में इन सब का बड़ा योगदान है, स्वामी जी महाराज को मेरा शच्चत कोटी नमन